Hello students, welcome to JEEtpoint. आज हम सब डिस्कस करने वाले हैं log function. लास्ट क्लास में हमने exponential function किया था, देखते हैं log होता क्या है। मान लीजिए मान लीजिए आपके पास कोई नंबर है, suppose x equal to two raise to power three. इसमें एक ऐसा Function, एक ऐसा Function अगर मैं x पे ऑपरेट कर देता हूं, इस नंबर में आप देख सकते हैं ये जो नंबर है two raise to power three, इसमें ये जो टू है क्या है इस नंबर का बेस, और ये जो थ्री है इस नंबर का क्या है एक्सपोनेंट। एक ऐसा Function जो मैं अगर x पे ऑपरेट करता हूं तो इसका जो भी एक्सपोनेंट है वो दे दे, उसी को कहते हैं log function, या आप कह सकते हैं सिंपल शब्दों में कि log is nothing but exponent. X जैसा कि आप देख रहे हैं two raise to power three है, अगर मैं दोनों साइड, अगर मैं दोनों साइड log ले लूं, दोनों साइड log ले लूं तो आपको आंसर जो मिलेगा थ्री मिलेगा। देखिए log of x to the same base, base same लेना है आपको, is same as log of two, log of two raise to power three to the same base, answer इसमें आपको थ्री मिलेगा। तो आप कह सकते हैं log is nothing but exponent, या एक ऐसा Function जिसको आप किसी भी नंबर पे या किसी भी Function पे अगर आप ऑपरेट करते हैं तो जो आपको आंसर मिलता है उस नंबर में जो एक्सपोनेंट है वही आपको मिल जाता है as an answer, as a value. ठीक है, देखिए ये तो हमने एक पर्टिकुलर एग्जांपल लिया। अगर मैं जनरली बात करता हूं, कोई भी नंबर अगर आपके पास है उसमें base, base raise to power, sorry exponent, base raise to power exponent, base raise to power exponent आपको क्या मिलेगा, this will give you value. ठीक है, अगर आप इसमें log लेना चाहें, log लें, देखिए अगर मैं log ले लेता हूं इस side, log of this value, log of this value to the same base, to the same base, ये जो बेस है तो आपको क्या मिलेगा, ये जो एक्सपोनेंट है ये मिलेगा। ओके, I hope आपको याद रहेगा, रिलेट कर सकते हैं आप। Base raise to power exponent आपको वैल्यू मिलती है। अगर आप इस साइड log ले लेते हैं, log of this value to this same base, तो आपको एक्सपोनेंट मिलेगा। ओके, अब देखते हैं कुछ एग्जांपल्स। मान लीजिए आपको दे रखा है log of 16 to the base 2, तो ये क्या होगा, देखिए आपको पता है log क्या होता है, एक्सपोनेंट होता है, एक्सपोनेंट होता है। और इसमें जब हम log ले रहे हैं तो ये 16 क्या है, 16 को मैं एज्यूम कर सकता हूं that it is, that this is the value, ओके, और ये जो टू क्या है आपका, टू है आपका बेस। ओके, और log, log क्या होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया log is nothing but exponent. तो टू को मैं किस पावर पे रेज करूँ ताकि सिक्सटीन आ जाए, फोर। तो इसका आंसर क्या होगा, four. Okay, as two raise to power four equal to sixteen. आप देख सकते हैं दोनों साइड अगर आप log लेते हैं, log, log of sixteen to the same base, base क्या है इसमें टू, तो आपको आंसर मिलेगा फोर। ओके, आई होप आपको समझ में आया होगा। कुछ एग्जांपल्स और देखते हैं। देखिए मान लीजिए आपको निकालना है log of one by nine to the base three, ये क्या आएगा, देखिए log होता क्या है, एक्सपोनेंट। ये क्या है थ्री, इसमें देख सकते हैं आप, ये जो थ्री है, थ्री क्या है आपका बेस, ये जो वन बाई नाइन है ये क्या है, value. Base raise to power exponent करेंगे आप तब आपको वैल्यू मिलती है। तो थ्री को मैं किस पावर पे रेज करूँ ताकि आपको वन बाई नाइन मिल जाए। देखिए वन बाई नाइन को आप लिख सकते हैं वन बाई थ्री का स्क्वायर। ओके, अब देखिए इसको मैं फर्दर लिख सकता हूँ three raise to power minus two. तो ये किसमें रिड्यूस हो गया, देखिए log of one by nine I can write as three raise to power minus two to the base three. इसका आंसर क्या आ जाएगा, माइनस टू। ओके, एक और देखते हैं। देखिए अगर मान लीजिए आपको ये निकालना होता log ऑफ, log ऑफ यहाँ पे ले लेता हूं मैं सेवन रूट सेवन। ओके, और यहाँ पे जो बेस है, बेस में ले रहा हूं सेवन, इसका क्या आंसर आएगा, देखिए ये किसके इक्वल होगा, आप देख सकते हैं बहुत इजी है। ये जो सेवन रूट सेवन है ये क्या है आपकी, दिस इज योर वैल्यू, और ये जो सेवन है ये क्या है आपका, दिस इज योर बेस। बेस और log क्या होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया एक्सपोनेंट। तो ये जो बेस है, base raise to power exponent करेंगे तभी आपको वैल्यू मिलेगी। तो seven raise to power seven must be raise to power what power that will give you seven root seven. देखिए सेवन रूट सेवन को आप क्या लिख सकते हैं, seven raise to power one into seven raise to power half, यही है सेवन रूट सेवन। इसको आप फर्दर लिख सकते हैं seven raise to power three by two. Okay, इसको आप लिख सकते हैं log of seven raise to power three by two to the base seven, और इस केस में जैसा कि आप देख सकते हैं एक्सपोनेंट क्या है थ्री बाई टू, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। ये टू है, ये जो है ये टू है, देखिए ये, ओके, आई होप आपको समझ में आया होगा। एक और देखते हैं, देखिए मान लीजिए आपको दे रखा है log of four to the base half, ये किसके इक्वल होगा? इस केस में बेस क्या है आपका वन बाई टू और वैल्यू क्या है आपकी फोर। तो इसमें क्या करेंगे आप, देखिए इस फोर को आप लिख सकते हैं, फोर को क्या लिख सकते हैं आप, two raise to power two. Okay, अच्छा ये इसमें बेस क्या है वन बाई टू, यहाँ पे बेस क्या है आपका टू। तो इसको मैं क्या करूंगा, देखिए इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं one by two raise to power minus two लिख सकता हूं, ठीक है। और इसको मैं फर्दर क्या लिख सकता हूं, देखिए इसको मैं लिख सकता हूं one by two, okay, one by two whole raise to power minus two, ऐसे लिख सकता हूं मैं, ठीक है। यहां से क्या आ जाएगा आपका log ऑफ हाफ, और ये, ये जो वैल्यू है आपकी half raise to power minus two, आप देख सकते हैं बेस आपने सेम कर लिया, पावर क्या है माइनस टू, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। As, as log is nothing but exponent. इस केस में आंसर क्या आएगा आपका माइनस टू। आप वेरीफाई कर सकते हैं, half raise to power minus two करेंगे वही आ जाएगा। देखिए ये स्टेप यहाँ पे two raise to power two था, इसको मैंने नीचे ले लिया। देखिए यहाँ पे वन कैसे आएगा, two raise to power two ऊपर है, two raise to power two ऊपर है, नीचे आप लिख सकते हैं two raise to power zero. ये जो पावर ऊपर है इसको आप अगर नीचे लाएंगे टू द सेम बेस करेंगे, इसको मैं लिख सकता हूं two raise to power zero minus two. Okay, यहाँ पे क्या बन जाएगा, वन बन जाएगा। इसको फर्दर मैं लिख सकता हूं two raise to power minus two. Okay, और इसको अगर मैं ब्रेक करता हूं, two raise to power minus two है, अगर मैं इसको हाफ बनाता हूं तो हाफ रेज टू पावर, अब इसको मैं लिख सकता हूं one raise to power minus two by two raise to power minus two. Okay, ये जो वन है इसको मैंने लिख दिया one raise to power minus two और नीचे था two raise to power minus two. इसको पूरे को मैं ऐसे लिख सकता हूं फिर half raise to power raise to power minus two. Okay, एक तो ये तरीका है कि आप ऐसे कर लीजिए, और कुछ प्रॉपर्टीज भी हैं लॉग की, उनसे अगर आप करते हैं तो ये ऐसे इतना नहीं करना पड़ेगा, आपको इजीली हो जाएगा। तो प्रॉपर्टीज हम, प्रॉपर्टीज हम, प्रॉपर्टीज और प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चंस हम थोड़े थोड़े टाइम के बाद डिस्कस करेंगे। अभी डिस्कस करते हैं इसका ग्राफ कैसा होता है log function का। देखिए आई होप आपको समझ में आया होगा लॉग, लॉग होता क्या है।
तो देखिए log function में भी log ऑफ, मान लीजिए ये आपके पास वैल्यू को मैं ले लेता हूं b to the base है, इसको रीड कैसे करेंगे आप, log of b to the base a, ठीक है। इसमें भी कुछ कुछ कंडीशंस होते हैं, कुछ रेस्ट्रिक्शंस होते हैं। देखिए ये जो Function है, अगर मान लीजिए आपका बेस जो है, बेस आपका अगर वन के इक्वल हो जाए तो क्या होगा देखते हैं। तो कोई भी वैल्यू ले लीजिए आप, यहाँ पे nine, log of nine to the base one, क्या इसमें कोई वैल्यू मिलेगी आपको? कभी नहीं मिलेगी। क्यों? देखिए ऐसी वन की वन, वन को आप ऐसा कोई नंबर नहीं आपके पास, आपके पास ऐसा कोई नंबर एग्जिस्ट नहीं करता जिसको आप वन की पावर में वन की पावर लें और आपको नाइन आ जाए। No real value of x exist such that one raise to power x equal to nine. तो बेस जो है आपका वन के इक्वल नहीं हो सकता, ओके। और अगर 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 बेस, बेस आपका वन के इक्वल नहीं हो सकता और बेस आपका नेगेटिव भी नहीं हो सकता। आप बोलेंगे कि नेगेटिव क्यों नहीं ले रहे आप? अगर मैं बेस नेगेटिव ले लेता हूं तो आपके ये कॉम्प्लेक्स वैल्यूज आएंगी, रियल वैल्यूज नहीं आएगी। तो इस वजह से ए लेस देन जीरो भी हम नहीं लेते। अब बचा क्या आपके पास? आपके पास बचा a greater than zero, okay. And आपने देखा यहाँ पे ए वन के इक्वल नहीं आप ले सकते, ओके। और a इक्वल टू जीरो अगर मैं ले लूं तो क्या होगा? देखिए अगर मैं बेस को ही जीरो कर लूं तो जीरो की आप कोई भी पावर ले लीजिए, suppose zero raise to power log of, यहाँ पे मान लीजिए आपको यहाँ पे एट है, वैल्यू एट है, यहाँ पे जीरो, ऐसी कोई वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करेगी जिसके लिए zero raise to power zero raise to power x equal to eight अगर आप करोगे तो ऐसा x एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। तो जीरो भी नहीं हो सकता ए। तो ए क्या होना चाहिए आपका जो बेस है greater than zero, positive and not equal to one, okay. So your base must be positive and it must not be equal to, okay. और ये जो वैल्यू है आपके पास, देखिए जैसा कि आपने exponential function में किया था a raise to power x, ये क्या था, exponential function था। अगर मैं इसके रेंज की बात करता हूं तो इसका ग्राफ आपने देखा था, जब a पॉजिटिव होता है तब इसका ग्राफ ऐसा होता है और जब a नेगेटिव होता है तो इसका ग्राफ ऐसा होता है। आप देख सकते हैं ये जो Function है a raise to power x हमेशा क्या है, हमेशा पॉजिटिव ही है, हमेशा पॉजिटिव है। तो ये जो वैल्यू है आपकी b, कहाँ गया ये वाला, Log b to the base a, तो b भी हमेशा पॉजिटिव ही होगा। एक्चुअल में ये जो log function है exponential function का inverse है, exponential function से ही डिराइव्ड है log function. ओके, तो log function डिफाइन होने के लिए क्या क्या, log of b to the base a अगर आपको दे रखा है तो for this function to be defined b आपका ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। ओके, और जो भी आपका बेस है बेस वन के इक्वल नहीं होना चाहिए आपका। And third thing, a must be greater than zero. इसको नीचे कर लीजिएगा, सॉरी। सबसे पहले बेस एंड वैल्यू दोनों के दोनों आप पॉजिटिव कर लीजिएगा। और थर्ड कंडीशन, जो आपका बेस है वन के इक्वल कभी नहीं होना चाहिए। देखिए जब भी आप बेस वन के इक्वल कर लेंगे, log ऑफ मान लीजिए यहाँ पे मैंने टू ले लिया टू द बेस वन, तो वन को मैं किस पावर पे रेज करूं, one must be raise to what power that gives me two. तो ऐसी कोई वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करेगी जिसके लिए, जिसके लिए one raise to power, suppose मैं लिखता हूं one raise to power x equal to two, ऐसा कोई x एग्जिस्ट नहीं करेगा जिसके लिए one raise to power x equal to two हो जाए आपका। और अगर आप इसको जीरो लेते हैं, बेस अगर आप जीरो ले लें तो कुछ केसेस में ये फंक्शन ही डिफाइन नहीं होगा। ओके, कुछ केसेस में फंक्शन डिफाइन नहीं होगा और कुछ केसेस में वैल्यूज ही एग्जिस्ट नहीं करेंगी जो इसको सेटिस्फाई करे। तो base must be greater than zero and base must not be equal to one. Okay, for log function to be defined सबसे पहले आप बेस और वैल्यू दोनों को पॉजिटिव करिए। Third condition, a must, base must not be equal to one. ठीक है, अब देखिए ये तो हमें पता है वैल्यू हमेशा पॉजिटिव है, इसका हम कुछ नहीं कर सकते। ठीक है, ये जो बेस है आपका a greater than zero and a not equal to one, यहां से, यहां से देखिए अगर मैं नंबर लाइन पे ड्रॉ करता हूं तो बेस आपका ग्रेटर देन जीरो है यहां से, और बेस आपका वन के इक्वल नहीं होना चाहिए, तो दो पार्ट में डिवाइड हो गया। ठीक है, इसका ग्राफ देखते हैं आप log function. तो पहला केस ले लेते हैं जिसमें कि बेस आपका जीरो से वन के बीच में है, एंड सेकेंड केस जिसमें आपका बेस ग्रेटर देन वन है। देखिए बेस आपका वन से इक्वल नहीं हो सकता था और ग्रेटर देन जीरो था। अगर आप इसको डिवाइड करते हैं तो दो केस बनते हैं आपके पास। इन दोनों ही केसेस में फंक्शन का ग्राफ डिफरेंट होगा। अगर मैं सपोज पहले ये वाला केस लेता हूं, ए जीरो से वन के बीच में लाई कर रहा है, फंक्शन क्या है आपका y इक्वल टू, मान लेता हूं मैं log of x to the base a। Okay, इसमें अगर a को मैं कुछ एज्यूम कर लेता हूं, मान लीजिए a हाफ है आपका, ठीक है, a को मैंने एज्यूम कर लिया हाफ, जीरो से वन के बीच में है, तो अगर आपका x वन बाई टू के इक्वल आ जाए तो फंक्शन की वैल्यू क्या आ जाएगी वन। सपोज आपका x वन बाई टू का स्क्वायर हो जाए तो फंक्शन की वैल्यू क्या होगी, टू। मान लीजिए आपका x जो है वन बाई टू का क्यूब हो गया तो Function की वैल्यू क्या आएगी? थ्री, देख सकते हैं आप। और अगर मान लीजिए आपका x जो है टू के इक्वल हो गया तो Function की वैल्यू माइनस वन। X अगर आपका फोर के इक्वल हो गया तो Function की वैल्यू क्या आ जाएगी? माइनस टू। ओके, इन सारे पॉइंट्स को प्लॉट करते हैं। देखिए देखिए ये आपका y axis and this is your x axis. देखिए अगर आपका अगर आपका x वन के इक्वल है तो Function की वैल्यू क्या आ रही है? जीरो। X अगर आपका वन है, ये वन है तो हाफ रेज टू पावर जीरो होता है वन के इक्वल, तो Function की वैल्यू जीरो। एक पॉइंट तो यही हो जाएगा आपका वन कॉमा जीरो, तो इसका ग्राफ वन कॉमा जीरो से तो पास करेगा ही। मान लीजिए आपका x जो है आपका टू के इक्वल है, जब भी आपका x टू के इक्वल होगा Function की वैल्यू माइनस वन। एक जो पॉइंट आया आपका ये वाला आ गया, ठीक है। X को अगर आप फोर के इक्वल लेते हैं तो Function की वैल्यू, Function कितनी वैल्यू लेता है? माइनस टू। देखिए x जब आपका फोर के इक्वल होगा तो Function की वैल्यू होगी माइनस टू। अगर हम ऊपर बात करते हैं, जब भी आपका x हाफ के इक्वल होगा तो Function वैल्यू लेगा वन, इस केस में वन के इक्वल, तो एक पॉइंट ही आ जाएगा। और जब आपका x जो है वन बाय फोर के इक्वल होगा तो Function वैल्यू लेगा टू। तो आप देख सकते हैं ग्राफ इसका ऐसा कुछ होगा, समथिंग लाइक दिस। ये थोड़ा सा थोड़ा सा कर्व्ड बन गया, कर्व्ड नहीं होगा। देखिए ये ग्राफ जो होगा आपका ऐसा दिखेगा, ऐसा ऐसा, समथिंग लाइक दिस। ओके, इसको कंप्लीट कर लीजिए। यहाँ पे ये जो पॉइंट है ये वन है, ऐसा ग्राफ होगा, ठीक है। अच्छा, अगर मैं वैल्यूज देखता हूँ, ये किसका ग्राफ है? Y equal to log of x to the base a, और यहाँ पे जो बेस है आपका जीरो और वन के बीच में है। अच्छा, इस केस में, इस केस में ये जीरो पे इंक्लूडिंग नहीं है, जीरो पे भी ओपन है, जीरो से वन के बीच में। इस केस में आप देख सकते हैं, अगर मैं Function की वैल्यूज देखता हूं, देखिए x equal to, x equal to one पे X equal to one पे Function की value zero, x equal to two पे Function की वैल्यू माइनस वन। जब आपका x इंक्रीज हो रहा है तो आपका y क्या हो रहा है, y आपका डिक्रीज हो रहा है। X इक्वल टू वन के करस्पॉन्डिंग Function की वैल्यू जीरो थी, x इक्वल टू टू के करस्पॉन्डिंग Function की वैल्यू माइनस वन है। जब आपका x इंक्रीज हुआ तो Function की वैल्यू डिक्रीज हो गई, तो ये Function कैसा होगा, decreasing function. Okay, decreasing function मैंने क्यों कहा, जब आपकी y Function की वैल्यू इंक्रीज हो रही है तो उसके करस्पॉन्डिंग जो x कोऑर्डिनेट है वो डिक्रीज हो रहा है। जब आपका x कोऑर्डिनेट इंक्रीज हो रहा है तो Function की वैल्यू डिक्रीज हो रही है। तो जब भी बेस आपका जीरो से वन के बीच में हो LOG function में, तो कैसा Function होता है, डिक्रीजिंग Function. नेक्स्ट हम करते हैं इंक्रीजिंग Function. सॉरी, जब बेस आपका वन से ग्रेटर हो वो केस देखते हैं। When your base is greater than one, function same है आपका log of x to the base a। Base मैंने ग्रेटर देन वन लिख रखा है तो मैं ले लेता हूं suppose a equal to two. Okay, तो अगर आपका x टू के इक्वल है, Function की वैल्यू क्या आ जाएगी, log of two to the base two, one के इक्वल। अगर मान लीजिए x आपका फोर है तो Function की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू के इक्वल। Function इस केस में आपका क्या हो गया, log of x to the base two. अगर आपका x जो है वन के इक्वल है तो Function की वैल्यू जीरो। अगर x यहाँ पे वन कर लें आप तो two raise to power zero one के इक्वल होता है, और जैसा कि आपको पता है log क्या होता है, एक्सपोनेंट, तो यहाँ पे जीरो आ जाएगा। नेगेटिव में कुछ वैल्यूज ले लेते हैं। X अगर माइनस वन, सॉरी x अगर वन बाई टू है, नेगेटिव में तो नहीं ले सकते, सॉरी फ्रैक्शन में ले लेते हैं। X अगर वन बाई टू है तो Function की वैल्यू क्या आएगी, माइनस वन। X अगर वन बाय फोर है तो इस Function की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस टू। अब इन पॉइंट्स को हम प्लॉट कर लेते हैं। अच्छा, पॉइंट्स प्लॉट करने से पहले आप यहाँ से इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग देख सकते हैं। देखिए, जब आपका x आपका इंक्रीज हो रहा है, जब आपका x टू था तो Function की वैल्यू वन, जब आपका x फोर हो गया तो Function की वैल्यू क्या हो रही है, टू, जो कि वन से ज्यादा है। तो मैं क्या कहूंगा, ये Function कैसा होगा, इंक्रीजिंग Function होगा। As x increases the value of the function also increases. Okay, या वाइस वर्सा आप कह सकते हैं, as the value of the function decreases the x coordinate corresponding the abscissa of the point also decreases. Okay, तो ये कैसा Function होगा, इंक्रीजिंग Function. अब इसका ग्राफ देखते हैं। देखिए ये देखिए, ये आपका एक्स एक्सिस है and this is your y axis. आपने देखा था वन पॉइंट पे x इक्वल टू वन पे Function की वैल्यू क्या आ रही है, जीरो। ये इसका ग्राफ होगा, इस पॉइंट से पास करेगा, ओके, और x इक्वल टू टू पे Function की वैल्यू वन, x इक्वल टू फोर पे Function की वैल्यू क्या आ रही थी, टू, तो फोर कॉमा टू यहाँ पे मार्क कर लीजिए, ठीक है। And x equal to one by two पे Function की वैल्यू माइनस वन, तो ये पॉइंट आ जाएगा एक, x equal to one by four पे Function की वैल्यू माइनस टू, तो ये पॉइंट आ जाएगा। अगर आप देखें तो इसका ग्राफ देखिए ऐसा बनता है। इस पॉइंट को थोड़ा सा ठीक कर लेते हैं, नहीं तो फिर एक्चुअल में स्पेसिंग उतना नहीं है जितना होना चाहिए। इसका जो ग्राफ आता है देखिए, इस Function का जो ग्राफ होता है ऐसा होता है, it is something like this, this. ये जो फोर पे जो वैल्यू आएगी मान लीजिए यहाँ पे है, टू पे वैल्यू मान लीजिए वन, ऐसा ग्राफ आता है इसका, ऐसा ऐसा। ये किसका ग्राफ है, y equal to log of x to the base two, जब आपका बेस ग्रेटर देन वन है, यहाँ पे ए कर लीजिए, ए कर लीजिए जब आपका बेस ग्रेटर देन वन है। मैं सेपरेटली बना देता हूँ ग्राफ इसका, देखिए। अब देखिए हमने दो केसेस देख लिए। जब आपका बेस जीरो से वन के बीच में होगा तो इस केस में log function का ग्राफ, इस केस में log function का ग्राफ ऐसा होता है, देखिए, okay, this is your x axis, this is your y axis. ये पॉइंट है आपका वन कॉमा जीरो। ग्राफ किसका है, y equal to log of x to the base a. और जब आपका इस केस में ये कैसा Function होता है, डिक्रीजिंग Function होता है। और जब आपका बेस जो है आपका ग्रेटर देन वन होगा तो इस केस में ये एक इंक्रीजिंग Function होता है। इस केस में इस Function का ग्राफ होता है दिस। ये पॉइंट है one comma zero, this is your x axis and this is your y axis. In this case it's an increasing function. जब आपका बेस ग्रेटर देन वन होगा तो log एक इंक्रीजिंग Function है, जब आपका बेस जीरो और वन के बीच में होगा तो ये एक डिक्रीजिंग Function होता है। ओके, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। Next, next will do properties of log function. तो जैसा कि मैंने आपको बताया था log function होता क्या है, what is log? Log is nothing but exponent.
अगर आप किसी भी Function में, किसी भी Function, कोई भी Function है या नंबर है, उसमें अगर आप LOG ऑपरेट करते हैं तो वो जो उस Function में जो भी एक्सपोनेंट है वही आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, या आप वैल्यू कह लीजिए, वैल्यू आ जाएगी, वही Function की वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, देखते हैं प्रॉपर्टीज, LOG function की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, देखते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था LOG function होता क्या है, एक्सपोनेंट होता है। मान लीजिए आप दो नंबर्स को अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं, suppose you multiply two numbers, two raise to power three into two raise to power five, दो नंबर जिनका बेस सेम है, अगर आप उन दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका आंसर क्या आता है, जो भी आपका आंसर आएगा उसमें एक्सपोनेंट्स क्या होंगे, बेस सेम रहेगा, एक्सपोनेंट्स क्या हो जाते हैं, ऐड हो जाते हैं। यही आपने पढ़ा है अभी तक। इसको आप लिख सकते हैं two raise to power eight. Okay, अब देखिए कोई भी दो वैल्यूज हैं, अगर आप उन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, जैसा कि इस केस में अगर मैं बात करता हूं, अगर मान लीजिए आपको, आपके पास कोई भी दो वैल्यूज है, सपोज ये ए के इक्वल है और ये बी के इक्वल है, ए इंटू बी करा आपने, अगर आपने कोई भी दो वैल्यूज हैं आपके पास, उन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, उनका LOG ले लिया to the same base, base क्या है इसमें टू, अगर मैं यहाँ पे बेस टू ले लेता हूं, आंसर क्या आएगा आपका, जैसा कि आपको पता है दो नंबर्स को अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं हैविंग सेम बेस, एक्सपोनेंट्स क्या आ जाते हैं, एक्सपोनेंट्स आपके ऐड हो जाते हैं। यहाँ पे अगर मैं LOG लेता हूं to the same base, answer क्या आएगा मेरे पास, three plus five, three plus five आना चाहिए क्योंकि इस नंबर में एक्सपोनेंट थ्री प्लस फाइव है। अब इस थ्री प्लस फाइव को मैं क्या लिख सकता हूं, log of two raise to power three to the base two plus log of two raise to power five to the base two. यहां से क्या आ गया, log of a plus log of b to the same base two. ठीक है, तो LOG में किसी भी दो नंबर्स को अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं या दो वैल्यूज को मल्टीप्लाई करते हैं तो ऐड हो जाते हैं with having same base, base लेकिन सेम होना चाहिए सब में। जैसा कि दो नंबर्स को अगर आप मल्टीप्लाई करिए जिनका बेस सेम है तो एक्सपोनेंट्स ऐड हो जाते हैं। सिमिलरली LOG में अगर आप दो नंबर्स आपको दे रखे हैं, सपोज ए बी, और उन दोनों को आप मल्टीप्लाई, उन दोनों नंबर्स को आपने मल्टीप्लाई किया और LOG ले लिया टू द सेम बेस, और जो इसमें जो बेस है ए और बी जो दो नंबर्स हैं उनमें जो बेस था सेम बेस अगर आप लेते हैं तो आपका आंसर क्या आता है, log of a to the same base plus log of b to the same base. ठीक है, ये आप कह सकते हैं। देखिए Log of x y to the base a, इसको आप लिख सकते हैं क्या, log of x to the base a plus log of y to the base a. Okay, simple. Similarly, similarly अगर आप दो नंबर्स को डिवाइड करते हैं, डिवाइड करते हैं जिनका बेस सेम है, तो उस केस में क्या होता है, एक्सपोनेंट्स क्या होते हैं, सब्ट्रैक्ट होते हैं। अगर आप दो नंबर्स को डिवाइड करते हैं तो मैं क्या लिखूँगा, अगर आपके पास ऐसा कहीं ऐसा, ऐसा कुछ हो एक्स बाय वाई, तो मैं क्या लिखूँगा, log of x to the base a minus log of y to the base a. अगर आप दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो एक्सपोनेंट्स क्या हो जाते हैं, ऐड, तो यहाँ पे मैंने क्या किया, प्लस। दो नंबर्स को अगर आप डिवाइड करते हैं तो एक्सपोनेंट क्या हो जाते हैं, सब्ट्रैक्ट, तो यहाँ पे माइनस कर दिया मैंने। ओके, आई होप ये क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं। देखिए ये मैंने बता चुका हूँ। देखिए log of x, log of x y, x by y to the base a is same as log of x to the base a minus log of y to the base a. Next property देखते हैं। देखिए ये प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए मैं इसको एक एग्जांपल के थ्रू बताता हूं आपको। मान लीजिए आपके पास बेस जो है आपका, आपको ये निकालना है log of four, log of sixteen to the base four. इसको आप क्या लिख सकते हैं, आपको पता है क्या आंसर आएगा, टू आएगा, क्योंकि four raise to power two sixteen होता है। अब आपको आंसर पता लग गया टू आ रहा है। देखिए इसको अगर मैं टू रेज टू पावर टू लिखूं और ये जो सिक्सटीन है अगर मैं इसको लिखता हूं टू रेज टू पावर फोर, तो इस केस में बेस क्या है आपका, इसको मैं डिफरेंट, अ, कलर से मार्क करता हूं। देखिए ये क्या है, ये थ्री और ये क्या है फोर, सॉरी इसको टू कर लीजिए। देखिए इसको मैं लिख सकता हूं log of, log of two raise to power two raise to power two, और ये सिक्सटीन है, इसको मैं लिखूंगा log four raise to power two, sorry two raise to power कर लीजिए या फोर भी रहने दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें मैं क्या, तो इसमें होता क्या है एक्चुअल में, फोर रेज टू पावर टू अगर आपने लिख लिया, इसको भी टू में ही चेंज कर लीजिए, log of two raise to power two into two raise to power four लिख सकता हूं मैं इसको। देखिए इसमें ये जो टू है आपका, ये जो बेस में है और ये क्या है, वैल्यू की जो पावर है और जो बेस की पावर है।
इसमें जो पावर है, आपके वैल्यू वाली जो पावर है, ये जो पावर है दिस, इससे आप मल्टीप्लाई करेंगे, इसको आप बाहर लिख सकते हैं। और ये जो पावर है आपकी बेस रेज, बेस जिस पावर पे रेज्ड है, इससे आपको डिवाइड, इससे आप डिवाइड करेंगे, बाकी सारा एज इट इज लिख देंगे। लॉग ऑफ यहाँ पे टू बचा, यहाँ पे टू बचा, log of two to the same base one होता है, फोर बाई टू किस, किसके इक्वल होगा, टू इंटू, इसको मैं लिख सकता हूँ log of two to the base two, two into one, यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ से भी टू आ गया। ओके, अगर आप इसको टू में कन्वर्ट करते हैं टू द बेस टू, भी आपका आंसर आ जाएगा टू रेज टू पावर फोर को आप क्या लिख सकते थे, देखिए log of two raise to power two, ये जो है आपका two raise to power four है ना, इसको आप लिख सकते हैं टू का स्क्वायर, टू का स्क्वायर क्या बन जाएगा आपका फोर बन जाएगा, टू का स्क्वायर बन गया फोर, इसका फर्दर स्क्वायर। तो आप देख सकते हैं आपका बेस जो है, बेस सेम हो गया, बेस क्या है आपका टू रेज टू पावर टू है, बेस है आपका two raise to power two दोनों में, इसका आंसर क्या आ गया टू। ठीक है, तो जब भी आपको ऐसा दिखे लॉग ऑफ बेस की पावर मान लीजिए आपकी m है और जो नम, जो वैल्यू है आपकी उसकी पावर अगर n है, तो क्या करेंगे, इसको कैसे लिख सकते हैं आप, जो भी वैल्यू है फर्स्ट वैल्यू की जो भी पावर है उसको उससे मल्टीप्लाई करेंगे, बेस की जो भी पावर है उससे क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो इसको मैं लिख सकता हूं n by m, n by m, बाकी सारा as it is, log of b to the base a। Simple, I hope आपको समझ में आया होगा। तो देखिए इस प्रॉपर्टी पे अगर मान लीजिए आपके पास ऐसा दे रखा है log of log of three raise to power half, okay, और जो वैल्यू है नाइन है आपके पास, नाइन का स्क्वायर दे रखा है, तो इसको मैं कैसे लिखूंगा, देखिए यहाँ पे जो वैल्यू की कौन सी पावर है टू, तो टू से मैं क्या करूंगा मल्टीप्लाई, और डिवाइड किससे करूंगा मैं वन बाय टू से डिवाइड करूंगा, ना कि ना कि टू से। ठीक है, बाकी सारा एज इट इज लिख दीजिए, log of nine to the base three, यहां से क्या आ जाएगा टू ऊपर जाएगा फोर, और ये क्या आता है, ये टू के इक्वल होता है, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका फाइनल एट। ये ध्यान रखना हमेशा, वैल्यू की जो पावर होती है इससे मल्टीप्लाई करते हैं, बेस की जो भी पावर है इससे डिवाइड करते हैं। ओके, नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं। देखिए इधर आपको दे रखा है log of b to the base a is same as one by log of a to the base b। इसको आप एग्जाम्पल के थ्रू देख सकते हैं। मान लीजिए आपके पास है log of 16 to the base 4, आपको पता है आंसर क्या आता है, टू, टू आता है। अगर आप log ऑफ, अगर आप दोनों को इंटरचेंज कर दें, log of 16 to the base 4 अगर आप निकालना चाहें तो क्या कर सकते हैं आप, देखिए ये जो 16 है, अभी जो प्रॉपर्टी हमने करी base raise to power exponent and value raise to power exponent, वो अप्लाई करते हैं इसमें। देखिए log ऑफ 16 को क्या लिख सकता हूं मैं, 4 का स्क्वायर, ठीक है। आपने देखा अभी कि जो भी बेस की पावर होती है उससे हम डिवाइड करते हैं, तो ये 2 कहाँ आ जाएगा, नीचे वन बाई टू, बाकी सारा as it is, log of 4 to the base 4, ये क्या आ गया आपका, हाफ आ गया, हाफ आ गया। और log of 16 to the base 4 कितना आया, 2। इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, यू विल गेट 1। या आप यहीं से कह सकते हैं log of 4 to the base 16 किसके इक्वल होगा, ये जो नीचे 2 है इसको मैं इसी को कह देता हूं log of 16 to the base 4। अब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, 1 के इक्वल आएगा, या आप ऐसे भी लिख सकते हैं। ओके, आई होप आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं। नेक्स्ट जो प्रॉपर्टी है ये बेस चेंज वाली प्रॉपर्टी है। मान लीजिए, मान लीजिए आपको ये दे रखा है log ऑफ, यहाँ पे आपको दे रखा है 16 और यहाँ पे आपको दे रखा है 49, ठीक है। तो इस केस में आप क्या करेंगे, आप कोई भी एक बेस अपनी तरफ से इंट्रोड्यूस कर सकते हैं इसमें। अगर मान लीजिए कोई भी एक बेस, कोई भी, कोई भी पॉजिटिव बेस आप अपनी तरफ से ले सकते हैं। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं log ऑफ, मान लीजिए मुझे बेस जो इंट्रोड्यूस करना है दैट इज एम, एम, तो यहाँ पे क्या लिखूंगा एम, जो वैल्यू है उसको एज इट इज रहने दीजिए। नीचे क्या करोगे, बेस क्या था इसका 49, तो बेस को यहाँ ले आइए 49 टू द सेम, यहाँ पे एम। जो भी बेस आपको इंट्रोड्यूस करना है न्यू, पहले लिख लीजिए log, log of, log of value to the base m, log of base to the base, new base m, simple. इसको भी आप वेरीफाई कर सकते हैं एक एग्जांपल के थ्रू। देखिए मान लीजिए, मान लीजिए log ऑफ आपको दे रखा है log ऑफ 64 टू द बेस 8, किसके इक्वल होता है, आपको पता है 2 के इक्वल होता है। अगर मैं दोनों में log to the base 2 लूं, इसको मैं कन्वर्ट करता हूं, देखिए log to the base 2, मैंने क्या बोला 64 है, 64 को एज इट इज रखिए। जो न्यू बेस आपको लेना है न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में दोनों सेम रखिए, और ये जो वैल्यू है वैल्यू को यहाँ पे रख दीजिए। आपको पता है 2 की कौन सी पावर 64 के इक्वल है, 6, और 2 की कौन सी पावर 8 के इक्वल है, 3। तो यहां से भी आंसर क्या आएगा, ओके, आई होप क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं।
देखिए इसमें आपको क्या दिख रहा है, a raise to power log of b to the same base, ये किसके इक्वल होता है, ये b के इक्वल होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें इस पे इस पे बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं। ओके, देख लेते हैं इसको एक एग्जांपल के थ्रू। मान लीजिए आपको दे रखा है log of log of 16 to the base 4 और यहाँ पे भी 4 है, तो किसके इक्वल होगा देख सकते हैं आप 4, ये 4, ये जो log है log of 16 to the base 4, ये 4 की पावर में है एंड यहाँ पे 4 ऑलरेडी है। Log of 16 to the base 4 किसके इक्वल होगा, 2 के इक्वल होगा। देखिए इसको मैं लिख सकता हूँ 4 रेज टू पावर 2 16। आप डायरेक्टली भी 16 आप अगर इससे करते हैं तब भी 16 आ जाएगा आपका। ये जो ये जो b है वैल्यू है वही आपका आंसर हो जाता है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। देखिए a raise to power log of b to the base c, ये किसके इक्वल होगा? देखिए ये जो इस केस में, इस केस में ये जो आपके पास ये जो वैल्यू है और ये जो बेस है ओरिजिनल, इन दोनों को आप इंटरचेंज कर सकते हैं, आंसर आपका सेम रहेगा। It is same as b raise to power log of c to the same base, sorry log of a to the same base, log of a to the base c, log of a to the base c। इस केस में आपने क्या करा, ये जो इन दोनों को आप इंटरचेंज कर सकते हैं, ये जो वैल्यू है और बेस है इन दोनों को आप इंटरचेंज कर सकते हैं, आंसर आपका सेम रहेगा। यही प्रॉपर्टीज हैं लॉग की, इन पे बेस्ड क्वेश्चंस हैं कुछ जो हम will discuss further. Till then thanks for watching, have a nice day.